Welcome to Sourav Samajik all rounder channel. अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी नहीं दबाएँ तो सब्सक्राइब करके घंटी दबाने ना भूलें, क्योंकि आज Economics के सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। mang ke niyam को लिखें। दूसरा क्वेश्चन है निवेश क्या है, या फिर आ सकते हैं निवेश से आप क्या समझते हैं, या फिर एग्जाम में आ सकते हैं निवेश किसे कहते हैं, या फिर एग्जाम में आ सकते हैं निवेश को परिभाषित करें। सारा क्वेश्चन सेम है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। mang ke niyam को लिखें, इसका आंसर को यहाँ पर सही सटीक ढंग से देना है, ठीक है। mang ke niyam का तात्पर्य यह है कि यदि अन्य बातें समान रहे तो मूल्य में कमी होने से मांग की मात्रा बढ़ती है। ध्यान दीजिएगा, यदि समान बातें रहे तो मूल्य में कमी होने से मांग की मात्रा बढ़ती है और इसका विपरीत तथा मूल्य में वृद्धि यानी ज़्यादा होने से मांग की मात्रा घटती है। अर्थात इसका कहने का मतलब यह है कि कम मूल्य पर अधिक मांग और अधिक मूल्य पर कम मांग ही मांग का नियम कहलाता है। लेकिन मार्शल के अनुसार मूल्य में कमी होने से मांग की मात्रा बढ़ती है और मूल्य में वृद्धि होने से मांग की मात्रा कम हो जाती है, यानी कम होती है, इसका विपरीत होता है। यही मांग का नियम है। अगला और भी स्टेप है, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन जो था निवेश क्या है, उसके बारे में ध्यान देना है। तो अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और लाइक करने ना भूलें। निवेश क्या है, ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अ- अक्सर Economics honers या Economics पढ़ते होंगे तो निवेश से ज़्यादा आपको परिचित होते होंगे। तो किसी भी अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में, चाहे किसी भी प्रकार के व्यापारी हो या किसी भी अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में जो भी पूंजी लगाई जाती है, यानी अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में जो पूंजी लगाई जाती है उसे निवेश कहते हैं, तो जिसे इंग्लिश से इन्वेस्टमेंट भी कहा जाता है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करें। Economics से रिलेटेड इंटर हो या BA हो या BA honers क्यों नहीं कर रहे हो, कोई भी क्वेश्चन की ज़रूरत है Economics से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और इंटर में आपको किसी भी सब्जेक्ट में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ज़रूरत है तो कमेंट करें।